नमस्कार आप देख रहे हैं दखबरदार आईए नजर डालते हैं सोथ की बड़ी खबर पर आप देख रहे हैं दखबरदार न्यूस ये न्यूस चैनल नहीं आपकी आवाज है आवाज ऐसी जिसे ना कोई दबा सकता है ना जुका सकता है हम करते हैं सब को खबरदार पर पहुंच चुकी है अब यह पार्टी चुनावों में वजूद बचाने के लिए संगर्श कर रही है हमीरपुर महोबत इंद्वारी संसदिय शेत्र में लोग सबाचुनाव को लेकर बस्पा ने नामंकन के ठीक एक दिन पहले अपना प्रत्याशी मैदान में उतारा है पार्टी ने कॉंग्रिस छोड़ कर बहुचन समाज पार्टी का दामन थामने वाले निर्दोश कुमार दिक्षित को मौका दिया है वहीं जाती समीकरणों के उलट फेर से चुनावी महा समर में बस्पा रसातल पर पहुँच चुकी है अब यह पार्टी चुनावों में वजूद बचाने के लिए संगर्श कर रही है वहीं ब्रामट प्रत्याशी उतारने के पीछे पार्टी का मकसद वोट बैंक बढ़ाना है बुद्वार की रात 9 बजे बस्पा के प्रत्याशी की घोशना के बाद सभी पार्टीयों में हल चल है कि बहुत समय बाद किसी पार्टी ने ब्रामट प्रत्याशी को मौका दिया है। वहीं राजनीती के जानकार एडवोकेट विजद वेदी के मुताबिक बसपा से ब्रामट को टिकेट दिये जाने से सीधे नुकसान सपा कॉंग्रेस की गटबंदन को हो सकता है। निर्दोश कुमार एक किसान है। वह तीन भाईयों में सबसे छोटे हैं। इनका एक बेटा निर्णे और एक बेटी अंशिका है। पिता प्राइवेट चिकितसक के रूप में स्वैम का नर्सिंग होम संचालित करते हैं। पहली बार बसपा ने साइकल को हराया। अब तक के अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें। शेयर करें। और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले। अपने सपनों का घर बना रहे हैं। एपी कंस्ट्रक्शन सॉल्यूशन्स आपके लिए तैयार है। मजबूत सिविल इंजिनियरिंग से लेकर आकरशक वास्तु कला और विशशग्य वास्तु परामर्ज तक हम आपके सपने को साकार करते हैं। वास्तु कला, वास्तु और हुनर इतने बढ़ियां दिये गए नमबर पर कॉल करें और अपने घर के डिजाइन को चमकाएं।